नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth Saga. Fifth of July 2024 Friday का दिन, इस एक्सट्रीमली चॉपी वीक का लास्ट ट्रेडिंग सेशन। और दोस्तों अगर हम लोग बात करें गिफ्ट निफ्टी की, तो आज के दिन गिफ्ट निफ्टी 62 पॉइंट्स डाउन ओपनिंग शो कर रहा है। एशियन मार्केट्स के बारे में बात करें तो मिक्स क्यूज तो क्या ही हैं, थोड़ा सा माइल्ड से पॉजिटिव ही दिखाई पड़ रहे हैं। Dow Jones 30 points positive trade कर रहा है। अच्छा, कल के दिन के बारे में बात करें, निफ्टी 50 और bank nifty में वॉलेटिलिटी तो काफ़ी सॉलिड थी, up side down side, but ultimately Nifty 50 close 15 points plus and bank Nifty close almost 15 points plus. तो उनमें करीब करीब 15 पॉइंट की ही अपसाइड थी, which is, let me tell you, which is absolutely flat. लेकिन मार्केट में जो वॉलेटिलिटी बढ़ाने का काम था, मार्केट में जो चॉपीनेस बढ़ाने का काम था, वो पूरा का पूरा काम निफ्टी 50 और bank nifty में कल के दिन होता हुआ दिखाई पड़ा। और यही चॉपीनेस तो बढ़ाना चाहते हैं द बिग प्लेयर्स, क्योंकि चॉपीनेस बढ़ेगी तभी तो प्रीमियम इन्फ्लेट होगा। फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग कल के दिन के टॉप गेनर्स की, सो टॉप गेनर्स में कल के दिन थे Lupin which was almost 8% up. इसके अलावा लॉरस लैब 4% ऊपर था, Coforge was almost 4% up, Zydus life sciences was also 4% up. तो दोस्तों मैं चाहता हूँ कि आप कोफोर्ज के चार्ट को अपने टाइम पर डेफिनेटली स्टडी करें, बड़ा ही इंटरेस्टिंग दिखाई पड़ रहा है। टॉप लूजर्स के बारे में बात करें, रामको सीमेंट में करीब 2.5% की गिरावट थी। H D F C bank परसों के दिन तो पॉजिटिव था, कल के दिन 2.5% डाउन था। उसके पीछे का रीज़न क्या है हम लोग आगे डिस्कस कर लेंगे। आज भी थोड़ी सी माइल्ड सी नेगेटिव न्यूज़ ही है। Bajaj finance, Mahanagar gas were the other top losers. बात करें कमोडिटी सेक्शन की, सो गोल्ड 72,000, सिल्वर 90,000, सेम वही लेवल, सेम वही प्राइसेस। अब देखो उम्मीद की जो, जो वो है ना, उम्मीद की जो घड़ियाँ हैं गोल्ड और सिल्वर के क्रैक होने की, वो भी ख़त्म हो रही हैं, क्योंकि मेरे हिसाब से अगर गोल्ड और सिल्वर को क्रैक होना है तो एक डेढ़ महीने में क्रैक हो जाएगा। अगर नहीं क्रैक हुआ फिर तो मुश्किल है, क्योंकि अल्टीमेटली गोल्ड और सिल्वर ज़्यादा पहली चीज़ ज़्यादा क्रैक होंगे नहीं। But I am expecting the levels of 68,000। If it has to crack then of course it will crack in couple of months. अगर नहीं क्रैक होता दोस्तों तो इसका मतलब सिंपल है कि मार्केट में बहुत ज़बरदस्त स्ट्रेंथ है गोल्ड में और ये और भी ऊपर जाने के लिए तैयार है। So let's hope, let's wait for gold to crack, क्योंकि इतनी जल्दी गोल्ड ना तो गिरता है ना ही ऊपर भागता है, क्योंकि गोल्ड इज़ गोल्ड। फिलहाल दोस्तों बात करें हम लोग करेंसी सेक्शन की, सो करेंसी सेक्शन में अगर आप देखें तो Great Britain pound, Japanese yen, euro के अगेंस्ट इंडियन रुपी थोड़ा सा वीक दिखाई पड़ रहा था। वैसे कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ डॉलर के अगेंस्ट भी नहीं थी, बट या टू सम एक्सटेंट डॉलर के against Indian rupee was looking slightly stronger. आते हैं इंपॉर्टेंट लेवल्स पे, तो निफ्टी 50 में कल के दिन 16 पॉइंट्स की तेज़ी थी। अगर हम लोग पिवट चार्ट को स्टडी करें, पिवट चार्ट के हिसाब से कल के दिन जो क्लोजिंग हुई है twenty four thousand three hundred to पंद्रह पॉइंट सोलह पॉइंट के मूवमेंट में कुछ नहीं होने वाला है। तो अगर आपने कल के दिन का मेरा Morning Update देखा था तो जो हमने लेवल्स डिस्कस किए थे एग्जैक्टली सेम ही आपको दिखाई पड़ेंगे, क्योंकि पिवट चार्ट्स पे कुछ चेंज ही नहीं हुआ है। There is hardly any movement in the Nifty fifty and Nifty bank. Similarly Nifty bank के बारे में बात करें fifty three two hundred important level breach करने के बाद ढाई सौ पॉइंट की अपसाइड दिखाई पड़ सकती है as far as pivot charts are concern. नीचे लेवल पे फिफ्टी टू नाइन हंड्रेड अगर ये ब्रीच करता है थ्री हंड्रेड पॉइंट्स, तो दोस्तों ये वो लेवल्स हैं जिन पे कि आप नज़र रख सकते हैं as far as pivot charts are concern. कल के दिन एफ आई एस ने बाइंग करी टू फाइव सेवन सिक्स करोड़ की, डी आई एस ने सेलिंग करी two three seven five crore worth of stocks की। तो ओवरऑल नेट नेट बाइंग करें तो दो सौ नेट नेट बाइंग की बात करें तो नेट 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 दो सौ करोड़ की फ्रेश बाइंग हुई है from the side of F I S. Stocks in ban के बारे में बात करें, पांच स्टॉक हैं जो कि बैन में हैं। कल के दिन इंडिया सीमेंट और हिंदुस्तान कॉपर ही बैन में थे, आज तीन स्टॉक एक्स्ट्रा ऐड हो गए, A B F R L, Bandhan bank and P E L. Good news के बारे में बात करें तो आज के दिन बजाज कंज्यूमर्स का बाय बैक स्टार्ट हो रहा है। तो जो लोग बाय बैक में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, ऑफकोर्स बाय बैक में पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट आप तभी कर सकते हैं अगर आपके पास शेयर्स हैं बजाज कंज्यूमर्स के, और अगर आपके पास शेयर्स नहीं हैं तो फिर तो क्या ही फ़ायदा है। फंड रेजिंग की न्यूज़ बी जी आर एनर्जी पे है, नज़र रख सकते हैं। इसके अलावा ई सैफ कल के दिन कई सारे बैंकिंग stocks, एन बी एफ सीज़ के मंथली अपडेट के नंबर्स आए हैं, नंबर्स आर वेरी इंकरेजिंग। लेकिन दोस्तों उसमें मुझे समझ नहीं आता यार ये मंथली अपडेट की रिक्वायरमेंट क्या है। अभी क्वार्टर के रिजल्ट्स आएंगे उसमें आप पोस्ट कर दीजिएगा। I don't know why this, uh, this information is required in the market, क्योंकि इनसे क्या होता है, इनसे स्टॉक पंप हो जाते हैं और फिर उसके जब रिजल्ट्स आते हैं तो उसके बाद स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। अब ई स्मॉल फाइनेंस बैंक को देखिए, डिपॉजिट्स thirty three point four percent ऊपर है, लोन बुक थर्टी परसेंट ऊपर है, बहुत ही प्रॉमिसिंग लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन जब रिजल्ट्स आएंगे तो उस समय हमारे पास डेटा होगा कि एसेट्स कैसे हैं, एन पी ए कितना बढ़ा है या कितना घटा है, तो उस पर रिएक्ट करेगी मार्केट। फिलहाल पी एन बी के बारे में बात करें, ग्लोबल बिजनेस ten point three percent ऊपर है as compare to last year, deposits eight point five percent, advances twelve point seven percent, बहुत ही ज़बरदस्त है। तो नंबर्स तो बड़े ज़बरदस्त हैं, लेकिन रिजल्ट्स कैसे आएंगे दोस्तों वो भी देखना पड़ेगा। I D B I bank के बारे में बात करें, लोन एडवांसेस सेवनटीन परसेंट ऊपर है, डिपॉजिट्स थर्टीन परसेंट, ओवरऑल बिजनेस फिफ्टीन परसेंट ऊपर है। देखने में तो लग रहा है बहुत ही पॉलिश्ड बिजनेस चल रहा है I D B I bank में। रेमंड के बारे में बात करें, रेमंड से पहले उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के बारे में बात कर लेते हैं। Deposits are up twenty two percent, loan book is up nineteen percent ऊपर, क्या बात है, मज़े आ गए। रेमंड के बारे में बात करें दोस्तों तो रेमंड अपना रियलिटी बिजनेस डीमर्ज करने वाला है। दोस्तों रेमंड के जो पूर्वज थे, that is जो रेमंड के पुराने बिजनेस ओनर्स थे, अभी भी ओनर्स हैं ही हैं। तो उन्होंने क्या करा था, बड़ा बड़े ही इंटरेस्टिंग चीज़ करी थी। उन्होंने बिज़नेस तो कपड़े का करा था, कपड़े का business of course we all are aware, textile के बिजनेस के साथ साथ उन्होंने लैंड पार्सल बना रखा था मुंबई में। तो लैंड पार्सल मतलब जो भी पैसा होता था उससे लैंड खरीदते रहते, तो they had huge land bank in Mumbai. तो वो लैंड बैंक अब एक सेपरेट बिजनेस में इमर्ज होकर के आया है जिसका नाम है रेमंड रियलिटी। अब दोस्तों उसी पुराने लगाए हुए पेड़ के जो फल हैं वो अभी खा रहे हैं रेमंड्स के शेयर होल्डर्स। अब ये जो रियलिटी बिजनेस है वो डीमर्ज होने वाला है। अगर आप मुझसे पूछें कि ये क्या चीज़ है, पॉजिटिव न्यूज़ है, नेगेटिव न्यूज़ है, तो इसको पॉजिटिव या नेगेटिव न्यूज़ की बजाय इसको वैल्यू अनलॉकिंग का सही वर्ड्स होता है। तो जो वैल्यू है वो ऑलरेडी रेमंड के बिजनेस में ऑलरेडी है, it is just that value is getting unlocked and people are going to get separate Raymond Realty shares in times to come. Very positive news. इसके अलावा जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। बजाज ऑटो में बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि पहली सीएनजी बाइक वो लॉन्च करने वाले हैं। ये I think world में फर्स्ट टाइम ऐसा होगा कि सीएनजी की बाइक लॉन्च होने वाली है, क्योंकि इस तरह का इंजन बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, but notwithstanding Bajaj Auto हमेशा इस तरह के एक्सपेरिमेंट करने के लिए फेमस रहा है। Keep an eye on Bajaj Auto. इसके अलावा नया आईपीओ जो एमक्योर फार्मा चल रहा है, आज कल के दिन सेकेंड डे था, फाइव टाइम सब्सक्राइब हुआ है। बंसल वायर का IPO five point seven two times subscribe हुआ है, बम्पर सब्सक्रिप्शन चल रहा है, बेहतरीन थर्टी फोर्टी टाइम्स की सब्सक्रिप्शन की तो उम्मीद है ही मुझे। H D F C bank में दोस्तों कल के दिन नेगेटिव न्यूज़ थी कि M U F G Mauritius twenty percent stake buy करना चाह रहे थे, जिसको कि या तो डिले किया जाएगा या फिर कैंसिल भी हो सकता है। उस चक्कर में H D F C bank थोड़ा सा नेगेटिव था। आज के दिन उसके और भी रिजल्ट्स जो मंथली अपडेट्स है वो बड़े पुअर आए हैं। एडवांसेस बिल्कुल फ्लैट 0.8% बल्कि फॉल किए हैं। डिपॉजिट 0.03% फॉल किए हैं। कासा डाउन है 5% और H D F C bank से ऐसे रिजल्ट्स की एक्सपेक्टेशन रखना बिल्कुल बेवकूफ़ी है, बट गिरेगा तो और उठाएंगे। <laughs> तो आपको लगता होगा यार ये कैसे ऐसे कैसे पॉसिबल है, but that's how it is, क्योंकि ये सीजनल है। अभी जब रिजल्ट्स आएंगे तो फिर आपको दिखाई पड़ेगा कि H D F C bank के बराबर किसी के रिजल्ट्स ही नहीं है। So it's better to stick with good business and hold for long term, it's as simple as that. Go Digit ने दोस्तों सेवन करोड़ का इनपुट टैक्स रिवर्स किया है। जीएसटी अथॉरिटीज़ ने उनके ऊपर सर्चेस किए और ये पाए कि ये कि सेवन करोड़ का जो इनपुट टैक्स है वो थोड़ा सा कुछ डूबियस था, तो गो डिजिट ने चुपचाप से सात करोड़ का जो इनपुट टैक्स था उसको रिवर्स किया, उसमें ही अपना फ़ायदा समझा। टेलीग्राम चैनल दोस्तों ज्वाइन नहीं किया है, ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको अपडेट मिलते रहेंगे and you can be part of our family for life time. And apart from that you can keep an eye on H D F C bank. Railway stocks पर नज़र रखें। कल शाम को हमने आपको एक्सप्लेन किया है कि गवर्नमेंट जो इस समय budget लाएगी उसमें जो मेजॉरिटी ऑफ फोकस किन सेक्टर्स पर रह सकता है, तो उसमें रेलवेज़ का सेक्टर भी एक बेहतरीन सेक्टर है। अहलूवालिया कॉन्ट्रैक्ट्स में नज़र रखें, बड़ा ऑर्डर मिला है 500 करोड़ प्लस का। महिंद्रा लाइफ स्पेस नया रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स स्टार्ट करने वाले हैं, 800 करोड़ का रेवेन्यू पोटेंशियल है। Apart from that, if you want to join us, if you want to really want to learn and upgrade yourself, all the links are in description. Make use of them. Thank you so much. Bye bye for now.